ओम शांति। 6 April 2024 की साकार मुरली। आज की मुरली में विशेष तौर पर बाबा सिखा रहे हैं राजाई प्राप्त करने की विधि। साथ ही बाबा अपनी पहचान स्पष्ट करते हुए अपना विशेष कर्तव्य समझा रहे हैं। अच्छे स्टूडेंट की निशानियां, बाबा की याद का महत्व, संगम युगी जीवन की वैल्यू, साथ ही श्रृंगार कैसे करें, कौन सा करें, इसकी समझ दे रहे हैं। बाबा के महावाक्य एकाग्र होकर सुनने हैं, इसलिए चलिए चारों ओर से ध्यान समेटते हैं, एक टिक होकर बैठते हैं, अपने पास आ जाते हैं, आत्मा ज्योति के दर्शन करें। ये मैं हूँ, याद दिला दें अपने को, मैं ज्योति बिंदु शुद्ध शांत आत्मा हूँ, पवित्र किरणें फैला रही हूँ, देह को चेतना दे रही हूँ। मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूँ। वो मेरे पिता ज्ञान सागर मुझे मुक्ति, जीवन मुक्ति देना चाहते हैं, इसलिए स्वयं पधारे हैं ब्रह्मा तन में। उनके मुखारविंद से ज्ञान वाणी उच्चारण कर रहे हैं मुझे पावन बनाने लिए। आज शिव बाबा बोले, मीठे बच्चे, श्रीमत पर अच्छी सर्विस करने वालों को ही राजाई की प्राइज मिलती है। तुम बच्चे अभी बाप के मददगार बने हो, इसलिए तुम्हें बहुत बड़ी प्राइज मिलती है। मुख्य बात है सेवा करना, वो भी बाबा की आज्ञा अनुसार, तब राजा बनने के लायक बन सकते हैं। क्योंकि सेवा करना मीन्स भगवान का मददगार बनना, तो उसका इनाम मिल जाता है। फिर आज बाबा ने अपने लिए कहा कि मैं बच्चों के सामने आकर ज्ञान की डांस करता हूँ, पर कोई बच्चे ऐसे हैं जिनके आगे मेरी ज्ञान डांस बहुत अच्छी चलती है, ये वो बच्चे हैं जो ज्ञान के शौकीन हैं, जिन्हें योग का नशा है। उनके सामने बाबा की ज्ञान डांस बहुत अच्छी होती है। स्टूडेंट नंबरवार तो होते ही हैं, परंतु ये तो वंडरफुल स्कूल है। यहाँ फिर कोई कोई ऐसे हैं जिनमें ज़रा भी ज्ञान नहीं, यानी ज्ञान समझ नहीं आया है, सिर्फ भावना बैठी हुई है। उस भावना के आधार पर भी वर्षे के अधिकारी बन जाते हैं। भोलानाथ भगवान भावना का भी भाड़ा देता है, उनको भी वर्षा मिलता है। परंतु जब हम बाबा के सामने बैठे मुरली सुनने, तो एकदम योग का नशा चढ़ा के बैठे, बहुत शौक से ज्ञान सुने, तो बाबा को भी सुनाने में मज़ा आए। फिर बाबा आज हमें याद करने की विधि बता रहे हैं कि योग में बिल्कुल शांत रहना होता है, क्योंकि मैं तुम्हारी आत्मा को साफ करने आया हूँ। अब तुमको वापस घर जाना है, इसलिए देह सहित देह के सब धर्म त्याग, अपने को आत्मा समझ सिर्फ मुझे याद करो। देह और देह के धर्म मीन्स इसकी जो भी नीति नियम कर्म रिवाज, उसमें हम फंसे हुए हैं, उससे बाहर निकलें, यानी बॉडी कॉन्शियसनेस को छोड़ें और जो भी रिश्तों का बंधन है उसको बुद्धि से त्याग दें और अपने को अकेला आत्मा समझें। फिर बाबा को याद करें। अभी तक जो कुछ पढ़े हो वह सब भूल जाओ। गृहस्थ व्यवहार में भी तुम भल रहो, परंतु आत्मा रूपी ज्योति को प्रज्वलित करने के लिए सवेरे सवेरे याद की यात्रा में बैठने का पुरुषार्थ करते रहो। उसी से आत्मा तेज प्रकाशवान हो जाती है। याद से ही आत्मा में जो खरात पड़ी है, मैलाई है विकारों की, वह निकल सच्चा सोना बनेगी। तुम एवर हेल्दी बनेंगे, तुम्हारी आयु बढ़ेगी। तो इस याद की विधि को और फायदों को याद रखते हुए हमें एकाग्रता को बढ़ाते जाना है।
फिर बाबा हमें स्वचिंतन करना सिखा रहे हैं। गाते हैं, भ्रकुटी के बीच चमकता है अजब सितारा। निराकार आत्मा का ये शरीर है तख्त, हर एक में आत्मा विराजमान है। महसूस करते जाएं। कहा भी जाता है जीव आत्मा, आत्मा ही भिन्न भिन्न शरीर लेते पार्ट बजाती है। हर एक की आत्मा को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है और अविनाशी पार्ट है। है बहुत छोटी सी बिंदी, परंतु एक जन्म के फीचर्स न मिले दूसरे से, एक जन्म का पार्ट न मिले दूसरे से। ये वंडर है, इसको भी पता नहीं है कि हम पास्ट में क्या थे, फिर फ्यूचर में क्या होंगे। आत्मा ही पावन, आत्मा ही पतित बनती है। अभी आत्मा पतित बनी है तो शरीर भी पतित बना है। आत्मा जब संपूर्ण पवित्र बनेगी तब इस पुरानी जुत्ती को छोड़ नहीं लेगी। देह पुरानी हो गई तो उसको ऐसा टाइटल मिलता है। तो हमें आत्मस्मृति में बार बार रहना है और बाबा की पहचान को बुद्धि में फिट करते जाना है। तो बाबा अपने लिए कहते हैं कि भारत में जब जब धर्म ग्लानि होती है तब तब मैं कल्प कल्प पुरुषोत्तम संगम युगे युगे आता हूँ। यानी हर कल्प पाँच हजार वर्ष का ये जो कल्प है उसके अंत के संगम युग पर मैं आता हूँ और ब्रह्मा में प्रवेश कर तुम ब्राह्मणों को अपना परिचय देता हूँ। सभी वेदों शास्त्रों आदि का राज समझाता हूँ। तुमको spiritual knowledge देने वाला मैं एक ही ज्ञान का सागर हूँ। ये ब्रह्मा भी अभी सुनते हैं, ये अपने जन्मों को नहीं जानते थे। यही नंबर वन पावन था, सो अभी नंबर लास्ट पतित बना है। इनको ही फिर फर्स्ट में जाना है। मैं इन द्वारा ही आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करता हूँ। मैं देवी देवता धर्म में नहीं आता हूँ। बाबा हमें देवता बनाकर देवयुग सतयुग स्थापन कर देते हैं, परंतु खुद उस अपार सुखों वाली दुनिया में नहीं आते हैं। मैं सोनार का काम करता हूँ, यानी आत्मा में बड़ी मैल निकाल कर उसे सच्चा सोना बना देता हूँ।
पतित आत्माएं जिनमें खाद पड़ती है उनको प्योर बनाता हूँ। दुनिया जो पुरानी हो गई है उसको बदल नई दुनिया बनाता हूँ। तो ये वो बातें हैं जो कोई भी मनुष्य आदि नहीं समझा सकते। एक ज्ञान सागर शिव बाबा ही समझाते हैं। बाबा इस संगम युगी जीवन का महत्व बता रहे हैं कि तुम ब्राह्मण अभी पुरुषोत्तम संगम युग पर हो, तुम राजयोगी राज ऋषि हो, इसलिए पवित्र हो। तुम्हारा ब्राह्मण कुल सबसे ऊंच कुल है। इनको डायनेस्टी नहीं कहेंगे, इसका कोई वंश नहीं आगे चलता है। डायनेस्टी में तो राजाई भी होती है। तुम ब्राह्मण ही फिर देवता बनने वाले हो, इसलिए तुम्हें दैवी गुण जरूर धारण करने हैं। ये इस पुरुषोत्तम संगम युग का हमारा राजयोगी राज ऋषियों का ये कार्य है, पवित्र बनना और दैवी गुण धारण करना। फिर बाबा हमें रूहानी सेवा के लिए बता रहे हैं कि जो बच्चे अभी बाप के मददगार बनते हैं उन्हें बहुत अच्छी प्राइज मिलती है। तुम्हारा गायन भी है वंदे मातरम। तुम माताएं धरती को भी पवित्र बनाती हो, स्वर्ग का द्वार खोलती हो। तो बाप समझाते हैं, सभी मनुष्य कहते तो हैं विश्व में शांति हो, परंतु तुम उनसे पूछो कि विश्व में शांति कब थी, कभी सुनी व देखी है? किस प्रकार की शांति मांगते हो? बोलो। एक कहानी भी है, रानी का हार गले में था, सारे शहर में ढूंढती थी, फिर गले में ही मिला। वास्तव में ये मिसाल शांति के लिए कि शांति तो हमारा अपना धर्म है, आत्मा शांत स्वरूप है। ते अभिमान आके अशांत हो गए तो दुनिया भर में ढूंढते हैं, जबकि केवल इतना याद करना है कि मैं आत्मा हूँ, शांत स्वरूप हूँ। बाबा याद दिला रहे हैं कि याद करो हम सभी शांति धाम के रहने वाले हैं। अब बाप कहते हैं शांति चाहते हो तो एक तो शांति धाम को याद करो, दूसरा सुख धाम, आने वाली नई दुनिया जहाँ सब एक्टिविटीज शांति से होंगी। जितना इन दो स्थानों को याद करते जाएंगे मन शांत होता जाएगा।
और अब बाबा से आज का वरदान लेने की बारी है। वरदान लेने के लिए हाँ जी की शक्ति चाहिए और जो बाबा समझाए उसको स्मृति में धारण करना है, आज्ञाकारी होके दृढ़ता से उसका पालन करना है, तो बाबा की शक्तियाँ हमारे अंदर धारण होने लगती हैं। इसके लिए स्मृति शक्ति जगाते हैं कि मैं आत्मा लाइट के शरीर में फरिश्ता स्वरूप में फरिश्ता रूप बाप दादा के सामने हूँ। उनके नयनों और मस्तक से अनंत शक्तियाँ मुझे प्राप्त हो रही हैं। मुझे उमंग है कि मैंने बाबा की सब शक्ति अपने में समाकर सब कमजोरियां मिटा देनी है। बाबा के मुखारविंद से वरदान आ रहा है। बच्चे चलन और चेहरे से पवित्रता के श्रृंगार की झलक दिखाने वाले श्रृंगारी मूर्त भव। तो पवित्रता ब्राह्मण जीवन का श्रृंगार है। हर समय पवित्रता के श्रृंगार की अनुभूति चेहरे व चलन से औरों को हो। दृष्टि में, मुख में, हाथों में, पाँव में सदा पवित्रता का श्रृंगार हो। हर एक वर्णन करे इनके फीचर्स में पवित्रता दिखाई देती है। नयनों में पवित्रता की झलक है, मुख पर पवित्रता की मुस्कुराहट है, और कोई बात उन्हें नजर न आए। इसको ही कहते हैं पवित्रता के श्रृंगार से श्रृंगारी हुई मूरत। दृष्टि, मुख, हाथ, पांव सब में पवित्रता, कोई विकार नहीं, न देखने में, न वाणी में, न कर्म में, न चलन में। तो लगेगा इन्होंने जैसे पवित्रता के गहने पहने हुए हैं। चेहरे पर भी पवित्रता की मुस्कान हो, तो ऐसी पवित्र मूर्ति अपने को समझते रहना है। स्लोगन, व्यर्थ संबंध संपर्क भी अकाउंट को खाली कर देता है, इसलिए व्यर्थ को समाप्त करो।
बहुत अटेंशन से आज पूरी दिनचर्या से व्यर्थ को माइनस कर देना है ताकि अकाउंट खाली ना हो, समर्थ से जमा होता जाए। और आज के होमवर्क में याद रखेंगे कि सवेरे सवेरे याद की यात्रा में बैठ आत्मा रूपी ज्योति को प्रज्वलित करना है। योग बल द्वारा आत्मा से खाद को निकाल सच्चा सोना बनना है और ऊंच पद की प्राइज लेने के लिए भावना के साथ साथ ज्ञानवान गुणवान बनना है। रूहानी सेवा का शौक बहुत रखना है। चलन और चेहरे से पवित्रता की झलक दिखाकर श्रृंगारे हुए रहना है। बाबा का दिव्य प्रकाश अपने में संभालें और उसको गुण और शक्ति में परिवर्तन होता देखें। गुणों के सागर से आता प्रकाश मुझे विनम्र बना रहा है। शांत और संतुष्ट बन रही हूँ मैं आत्मा। मेरी शक्तियाँ बढ़ रही हैं। ओम शांति।